हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का Samrat Academy में। तो दोस्तों मेरा नाम है आकाश और स्टूडेंट इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं क्लास टेंथ के Geography के chapter 5 के बारे में। chapter 1 और chapter 2, chapter 3, chapter 4 मैंने chapter wise most important question बता दिया। स्टूडेंट अगर वीडियो नहीं देखे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा और पूरा सीरियल बाय टू सीरियल आप इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख सकते हैं। और ये चैप्टर पाँचवा में आज डिस्कस करने वाला हूँ जिसका नाम है खनिज तथा ऊर्जा संसाधन, जो कि Geography का सबसे डिफिकल्ट चैप्टर और सबसे बहुत ही अच्छा चैप्टर जिससे सबसे ज़्यादा एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाता है वो यही चैप्टर है स्टूडेंट, ठीक है, खनिज तथा ऊर्जा संसाधन, ठीक है। तो ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। और इसमें मैंने छोटा सा टारगेट रखा है 200 लाइक का स्टूडेंट, क्या 200 लाइक का, जो कि आप अचीव कराने में मदद हमारी जरूर करेंगे, ठीक है। और वीडियो आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अपने फ्रेंड यहाँ पे भी शेयर कीजिएगा, ठीक है। तो स्टूडेंट हम आज खनिज तथा ऊर्जा संसाधन बात करेंगे और इसके हम लोग सबसे पहले बहुविकल्पीय महत्वपूर्ण प्रश्न देखेंगे, ठीक है। बहुविकल्पीय महत्वपूर्ण एक एक क्वेश्चन आपको नोट करना है, क्योंकि देखिए यह वीडियो आप बहुत ही बारीकी से देखिएगा, क्योंकि देखिए इस जो चैप्टर से बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है Geography में, ठीक है, सामाजिक विज्ञान में बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है। तो आप इस वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखना है, एक एक पॉइंट आपको नोट करना है स्टूडेंट, ठीक है। चलिए <clears throat> हम बढ़ चलते हैं पहले क्वेश्चन के और विकल्पीय के। और बहुविकल्पीय का पहला क्वेश्चन जैसा कि देख पा रहे हैं कि कह रहा है कि निम्न में से धात्विक खनिज है। इन चारों ऑप्शनों में से आपको बताना है कि कौन धात्विक खनिज है, ठीक है स्टूडेंट। तांबा, अभ्रक, हीरा कि चूना पत्थर। चलिए स्टूडेंट बताइए कि इसमें से कौन धात्विक खनिज है। तो सबको मालूम है कि धात्विक खनिज कौन सा होता है इसमें, ठीक है। तो धात्विक खनिज कौन है आप ही बताइए, आप लोग आंसर चूज कर लीजिए, मैं इसका सही आंसर बताता हूँ, ठीक है। तो निम्न में से धात्विक खनिज है कौन सा, तो तांबा है, ठीक है। धात्विक खनिज क्या है स्टूडेंट, तो तांबा है, सभी लोग को मालूम था ये क्वेश्चन का आंसर, मुझे मालूम है, ठीक है। चलिए ये क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, कोई नो डाउट होगा आप इसमें। चलिए क्वेश्चन की ओर दूसरे को बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न आ गया आपकी स्क्रीन पे कि सर्वाधिक उपयोगिता की दृष्टि से किस क्षेत्र में लौह इस्पात उद्योग स्थापित करना चाहिए। कह रहा है कि बताइए कि सर्वाधिक उपयोगिता की दृष्टि से किस क्षेत्र में लौह इस्पात उद्योग स्थापित करना चाहिए स्टूडेंट बताइए। आंध्र, तेलंगाना, झारखंड, उड़ीसा कि मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश कि हरियाणा, राजस्थान। तो चलिए स्टूडेंट आप बताइए कि इसका सही आंसर क्या होगा। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कह रहा है कि सर्वाधिक उपयोगिता की दृष्टि से किस क्षेत्र में जो लौह लौह इस्पात, क्या कह रहा है कि लौह इस्पात उद्योग स्थापित करना चाहिए, तो वो कौन सा है, ऑप्शन बी उड़ीसा और झारखंड, ठीक है। झारखंड और क्या होगा उड़ीसा, इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा सही आंसर हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। चलिए उम्मीद करता हूँ क्वेश्चन नंबर दूसरा आपको समझ में आ गया होगा, ठीक है। नोट कर लीजिएगा स्टूडेंट, क्योंकि बहुत ही महत्वपूर्ण यह चैप्टर है, ठीक है। एक एक क्वेश्चन पे फोकस कीजिएगा, ठीक है, चाहे वो बहुविकल्प है, चाहे अति लघु उत्तरीय, चाहे दीर्घ उत्तरीय हो, कोई भी क्वेश्चन हो आप एक एक क्वेश्चन पर फोकस करना, उसको नोट करना आपको, ठीक है। चलिए क्वेश्चन तीसरा देखिए तांबे का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य है। बताइए कि तांबे का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन है? उत्तराखंड, राजस्थान, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। चलिए स्टूडेंट बताइए, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न आ गया, ठीक है, कि तांबे का सर्वाधिक उत्पादन करने वाला राज्य कौन है। तो जैसा कि दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा मध्य प्रदेश, ठीक है। मध्य प्रदेश में सर्वाधिक तांबे का उत्पादन किया जाता है, ठीक है। तो मध्य प्रदेश ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौथे की ओर बढ़ चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर चौथा कह रहा है कि बॉक्साइट अयस्क है, बॉक्साइट अयस्क है शीशे का, तांबे का, जस्ते का, एल्यूमिनियम का। तो सभी लोग जानते हैं कि बॉक्साइट किसका अयस्क है, तो एल्यूमिनियम का। सभी लोग इसका आंसर सभी लोग जानते हैं, नॉर्मल क्वेश्चन है, ठीक है। तो बॉक्साइट अयस्क किसका है, तो एल्यूमिनियम का स्टूडेंट, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फोर आपको क्लियर हो गया होगा, कोई दिक्कत नहीं होगा क्वेश्चन नंबर फोर में। तो इसी के साथ हम बढ़ चलते हैं अगले अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर पाँचवें की ओर। चलिए स्टूडेंट देखिए क्वेश्चन नंबर पाँचवा, क्वेश्चन नंबर पाँचवा क्या कह रहा है कि झारखंड की कोडरमा खान संबंधित है। जो झारखंड की कोडरमा खान है वह इन चारों ऑप्शन में से संबंधित है। किससे संबंधित है? लौह अयस्क से, कि तांबे से, कि अभ्रक से, कि बॉक्साइट से। चलिए स्टूडेंट बताइए, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि झारखंड की को, कोडरमा खान संबंधित है। तो चलिए आप लोग चूज कीजिए कि आपका सही आंसर क्या होगा स्टूडेंट, ठीक है। और मैं इसका सही आंसर आपको बता दूं स्टूडेंट की इसका करेक्ट आंसर क्या होगा कि झारखंड की जो कोडरमा खान है, कोडरमा खान वो किससे संबंधित है, तो अभ्रक से, ठीक है। कोडरमा खान में किसका निर्माण होता है, किसका उत्पादन होता है, वो अभ्रक से, ठीक है, अभ्रक से संबंधित है कोडरमा खान, ठीक है, जो जो कि कहाँ पे है, झारखंड में। चलिए क्वेश्चन नंबर पाँचवा क्लियर हो गया होगा। हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर छठवें की ओर। क्वेश्चन नंबर छठवां देखिए कह रहा है कि भारत में अभ्रक उत्पादन में किस राज्य का प्रथम स्थान है। कह रहा है कि हमारे भारत में किसके उत्पादन, अभ्रक उत्पादन में किस राज्य का प्रथम स्थान है, बिहार का कि झारखंड का कि आंध्र प्रदेश का कि मध्य प्रदेश का। तो सभी लोग मालूम है कि भारत में जो अभ्रक उत्पादन में किस राज्य का प्रथम स्थान है, तो किसका, आंध्र प्रदेश का है, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा स्टूडेंट, सही आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए क्लियर हो गया होगा क्वेश्चन नंबर छठवां। हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर सातवें की ओर। स्टूडेंट देखिए क्वेश्चन नंबर सातवां क्या कह रहा है कि कोलार संबंधित है। ये तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। कोलार संबंधित है कोयले से, सोने से, अभ्रक से कि मैग्नीज से। तो सभी मालूम है कि कोलार किससे संबंधित है, तो सोने से संबंधित है। इस नॉर्मल क्वेश्चन है, अब बहुत इंपॉर्टेंट भी क्वेश्चन है। कोलार संबंधित किससे है, सोने से, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर आठवें की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर आठवां देखिए स्टूडेंट क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा खनिज अपक्षयित पदार्थ के अपशिष्ट भार को त्यागता हुआ चट्टानों के अपघटन से बनता है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। कोयला, बॉक्साइट, सोना की जस्ता। तो सभी लोग जानते हैं कि क्या, कोयला। कोयला ही क्या करता है कि जी अपक्षयी पदार्थ जो होता है उसको अपशिष्ट भार को क्या करता है, त्याग कर चट्टानों के अपघटन से क्या होता है, बनता है, ठीक है, कोयला। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट। चलिए इसी के साथ हम बढ़ चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर नाइन। तो देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ क्या कह रहा है कि भारत में पवन ऊर्जा का विशाल केंद्र कहाँ स्थित है? भारत में पवन ऊर्जा का विशाल केंद्र कहाँ स्थित है? उत्तराखंड, तमिलनाडु, हिमाचल प्रदेश की राजस्थान। तो चलिए स्टूडेंट आप बताइए कि भारत में पवन ऊर्जा का विशाल केंद्र कहाँ स्थित है? तो मैं बता दूं कि इसका सही आंसर होगा उत्तराखंड। क्या है? उत्तराखंड। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा स्टूडेंट, सही आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ क्लियर हो गया, तो क्वेश्चन नंबर टेंथ की ओर बढ़ चलते हैं। चलिए स्टूडेंट देखिए क्वेश्चन नंबर दस आपकी स्क्रीन पर जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि निम्नलिखित चट्टानों में से किस चट्टान के स्तरों में खनिजों का निक्षेपण और संचयन होता है? वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तलछटी चट्टानें, आग्नेय चट्टानें की आंतरिक चट्टानें की इनमें से कोई नहीं। चलिए स्टूडेंट बताइए, कह रहा है कि निम्नलिखित चट्टानों में से बताइए कि किस चट्टान के स्तरों में खनिजों का निक्षेपण और संचयन होता है। तो मैं इसका इसका सही आंसर आपको स्टूडेंट बता देता हूँ कि वो कौन सी चट्टान है, तलछटी चट्टान है, ठीक है, तल छठी चट्टाने है। ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, सही आंसर हो जाएगा स्टूडेंट, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर इलेवन की ओर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर इलेवन जो कि बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर इलेवन कह रहा है कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है और कह रहा है कि मोनाजाइट, ये मोनाजाइट लिखा है, मोनाजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? मोनाजाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? खनिज तेल, यूरेनियम, थोरियम की कोयला। तो चलिए स्टूडेंट आप बताइए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। तो मोनावाइट रेत में निम्नलिखित में से कौन सा खनिज पाया जाता है? तो वो पाया जा कौन सा पाया जाता है? थोरियम पाया जाता है, ठीक है। ऑप्शन सी इस क्वेश्चन का क्या हो जाएगा, सही आंसर। क्या पाया जाता है स्टूडेंट? थोरियम, ठीक है। चलिए इसी के साथ हम बढ़ चलेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, क्वेश्चन नंबर बारह की ओर। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए पूछ रहा है कि भारत में कोयला उत्पादन में प्रथम स्थान है। भारत में कोयला उत्पादन में प्रथम स्थान है झारखंड का, बिहार का, मध्य प्रदेश का कि आंध्र प्रदेश का। चलिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि भारत में कोयला उत्पादन में जो भारत में जो कोयला उत्पादन है उसका प्रथम स्थान किसका है? झारखंड का, बिहार का, मध्य प्रदेश का कि आंध्र प्रदेश का? तो इस क्वेश्चन का सभी लोग आंसर जानते हैं कि हाँ सबसे अधिक कोयला पाया जाता है भारत में, तो कहाँ पे? झारखंड, ठीक है। झारखंड में कोयला सबसे ज़्यादा अधिक पाया जाता है, ठीक है। तो उत्पादन प्रथम स्थान किसका है? झारखंड का, ठीक है। चलिए स्टूडेंट हम पर चलेंगे अगले क्वेश्चन की और क्वेश्चन नंबर तेरह। क्वेश्चन नंबर तेरह कह रहा है कि झरिया प्रसिद्ध है। देखिए झरिया प्रसिद्ध है किससे? कोयले के लिए, कच्चे लोहे के लिए, कि तांबे के लिए, अभ्रक के लिए। तो मैं स्टूडेंट बता दूं कि जो झरिया प्रसिद्ध है वो किसके लिए प्रसिद्ध है? तो कोयले के लिए प्रसिद्ध है। किसके लिए? कोयले के लिए प्रसिद्ध है क्या? झरिया। चलिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर तेरह के लिए हो गया। क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर बढ़ चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन क्या कह रहा है कि रानीगंज कोयले की खान स्थित है। रानीगंज कोयले की खान स्थित है, रानीगंज कोयले की खान स्थित है स्टूडेंट। देखिए स्टूडेंट ये क्वेश्चन थोड़ा मिस्टेक है, ये क्वेश्चन ये नहीं था, ये था कि रानीगंज किसके लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। यहाँ पे इसको कटअप कर दीजिएगा आप लोग, रानीगंज किसके लिए प्रसिद्ध है लिख लीजिए थोड़ा, रानीगंज किसके लिए प्रसिद्ध है, ये क्वेश्चन है, रानीगंज किसके लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। तब तो आप आंसर बता ही देंगे कि रानीगंज किसके लिए प्रसिद्ध है, कोयले के लिए, तांबे के लिए, बॉक्साइट के लिए कि चूना पत्थर के लिए। तो जो रानीगंज है स्टूडेंट, रानीगंज किसके लिए प्रसिद्ध है? तो कोयले के लिए प्रसिद्ध है, इसलिए ऑप्शन इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है स्टूडेंट।
तो क्या हो जाएगा ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा स्टूडेंट। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। मैं आपको बता दूं कि रानीगंज कोयले की जो खान है वो कहाँ स्थित है, मैं भी बता देता हूँ। तो पश्चिम बंगाल में। कहाँ पे लिख लीजिए, पश्चिम बंगाल में, पश्चिम बंगाल लिख लीजिए, पश्चिम बंगाल में रानीगंज कोयले की खान स्थित है। पश्चिम बंगाल, अगर कोई आपसे पूछे कि रानीगंज कोयले की खान स्थित कहाँ है तो बताएंगे पश्चिम बंगाल में। और कोई आपसे पूछेगा कि रानीगंज किसके लिए प्रसिद्ध है तो कोयले के लिए प्रसिद्ध है। तो दोनों आंसर आपको यही मिल गया क्वेश्चन का, ठीक है, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ठीक है स्टूडेंट। और क्लियर हो गया होगा तो चलिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर बढ़ चलते हैं। चलिए स्टूडेंट देखिए क्वेश्चन नंबर पंद्रह आ गया है, कह रहा है कि मुंबई हाई प्रसिद्ध है। जो मुंबई हाई प्रसिद्ध है किसके लिए? तेल शोधक कारखाने के लिए, आ, फिल्म सिटी के लिए, गेटवे ऑफ इंडिया के लिए, कि इनमें से कोई नहीं स्टूडेंट। चलिए बताइए कि इन चारों ऑप्शन में से कोई कौन सा आंसर सही होगा, ठीक है, कि मुंबई हाई प्रसिद्ध है। तो मैं बता दूं कि मुंबई हाई जो प्रसिद्ध है वो तेल शोधक कारखाने के लिए, किसके? तेल शोधक कारखाने के लिए प्रसिद्ध है स्टूडेंट, ठीक है। चलिए ऑप्शन ए इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह यह है कि निम्नलिखित में से कौन ऊर्जा संसाधन नहीं है? बताइए कि इसमें से कौन सा ऊर्जा संसाधन नहीं है? जल, पेट्रोलियम, कोयला, मैंगनीज। तो मैंगनीज, मैंगनीज जो है वह ऊर्जा संसाधन के लिए नहीं। देखिए जल भी ऊर्जा संसाधन के लिए होता है, पेट्रोलियम भी होता है, कोयला भी होता है, तो जानते ही आप लोग मैंगनीज जो है वो ऊर्जा संसाधन के लिए नहीं होती है, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे टोटल सोलह क्वेश्चन, टोटल सोलह क्वेश्चन हमने बात कर लिया बहुविकल्पीय का, जो इस चैप्टर का बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ठीक है। तो अब ये सोलह क्वेश्चन को आपको क्या कर लेना है स्टूडेंट, तैयार कर लेना है। क्या कर लेना है? तैयार कर लेना है। अब हम बढ़ेंगे अगले टॉपिक की ओर। अब हम क्या पढ़ेंगे? अति लघुत्तरीय महत्वपूर्ण प्रश्न। क्या अति लघुत्तरीय प्रश्न महत्वपूर्ण प्रश्न, उसको भी आपको नोट करना है, साथ ही साथ उसका नोट बना के इसको इस चैप्टर को तो पहले आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। चलिए स्टूडेंट उसको देखते हैं। चलिए स्टूडेंट नोट कीजिए हमारे साथ अति लघुत्तरीय प्रश्न का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। कह रहा है कि खनिज क्या है, खनिज क्या है? तो स्टूडेंट देखिए उत्तर क्या लिखेंगे कि भूवैज्ञानिकों के अनुसार खनिज एक प्राकृतिक रूप से विद्यमान समरूप तत्व है जिसकी एक निश्चित आंतरिक संरचना होती है, जैसे में खनिज हीरे जैसा कठोर तो चूने, चूने जैसा नर्म भी होता है। बिल्कुल सही बात है, ठीक है। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, खनिज क्या है। इस क्वेश्चन को आपको तैयार कर ही लेना है। जितना क्वेश्चन बताऊंगा सबको तैयार करके जाना है, क्योंकि ये चैप्टर बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है, सामाजिक विज्ञान के लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर पहला क्लियर हो गया। क्वेश्चन नंबर दूसरा नोट कीजिए हमारे साथ, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। कह रहा है कि आग्नेय तथा क्या आंतरिक चट्टानों में खनिजों को निर्माण कैसे होता है, ठीक है। आग्नेय तथा आंतरिक चट्टानों में खनिजों का निर्माण कैसे होता है? तो देखिए उत्तर लिखिए आप लोग कि खनिज आग्नेय तथा आंतरिक चट्टानों की दरारों, जोड़ों व भ्रंशों से मिलते हैं। कहाँ है? चट्टानों की दरारों, जोड़ों व भ्रंशों में मिलते हैं। खनिजों का छोटा जमाव शिराओं के रूप में तथा वृहत जमाव परत के रूप में होता है। ठीक है, जस्ता, तांबा, जिंक और सीसा आदि खनिजों का जमाव इन्हीं शिराओं में होता है। ठीक है स्टूडेंट, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्वेश्चन नंबर दूसरा, उम्मीद करता हूँ आपने नोट कर लेना आप लोगों को, और नोट करके याद कर लेना स्टूडेंट, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न आ गया आपकी स्क्रीन पर। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दूसरा, इसको क्वेश्चन को याद करके जाना बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरे की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा यह है, देखिए दो ढंग से पूछा जाता है कि किन्हीं दो लौह खनिजों के नाम बताइए तथा उन राज्यों के नाम भी बताइए जो इन खनिजों के प्रमुख उत्पादक हैं। या तो इस क्वेश्चन के इसलिए पूछ लिया जाता है कि भारत के किन्हीं दो लौह उत्पादक राज्यों के नाम बताइए। तो देखिए लौह अयस्क, पहला क्या है लौह अयस्क, जो कि कहाँ पे है, कर्नाटक में, और दूसरा मैग्नीज जो कि कहाँ है, ओडिशा में। ठीक है, वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट question है। देखिए छोटा ही क्वेश्चन है कि लाजवाब क्वेश्चन है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर तीसरा, इसको आपको याद करके जाना है। चलिए क्वेश्चन नंबर चौथे की ओर बढ़ चलते हैं। चलिए स्टूडेंट देखिए क्वेश्चन नंबर चौथा आपकी स्क्रीन पे आ गया, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है कि भारत के किन्हीं दो तांबा उत्पादक राज्यों के नाम बताइए। दो तांबा उत्पादक राज्यों के नाम बताना है भारत के। तो आप लिखेंगे उत्तर के भारत के दो तांबा उत्पादक राज्य निम्नलिखित है, कौन कौन? तो पहला झारखंड है और दूसरा स्टूडेंट मध्य प्रदेश है। एक झारखंड है, क्या है, मध्य प्रदेश, यह भारत के दो तांबा उत्पादक राज्य हैं। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर पाँचवें की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर पाँचवा ये करा है कि अभ्रक के कोई दो उपयोग लिखिए। अभ्रक के क्या लिखना है, कोई दो उपयोग लिखना है स्टूडेंट। तो देखिए उत्तर में आप लिखेंगे कि अभ्रक के दो उपयोग निम्नलिखित हैं, कौन कौन? तो पहला नोट कीजिए कि उच्च गलनांक होने के कारण इसका उपयोग बहुत से उद्योगों में किया जाता है, ये पहला कारण हो गया। दूसरा है कि वर्तमान में इसका उपयोग बिजली के उपकरणों में किया जाता है क्योंकि यह ताप एवं विद्युत का कुचालक होता है स्टूडेंट। ठीक है, तो यह अभ्रक के दो आपने उपयोग लिख लिया है। ठीक है, जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए ये क्वेश्चन पाँचवा आपको क्लियर हो गया होगा स्टूडेंट। तो हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर और क्वेश्चन नंबर छठवें की ओर। देखिए स्टूडेंट क्वेश्चन नंबर छठवां ये कह रहा है कि तांबे के कोई दो उपयोग लिखिए। अब किसका लिखना है, आप तांबे के कोई, हमको क्या लिखना है, दो उपयोग लिखना है। तो आप स्टूडेंट उत्तर लिखेंगे तांबे के दो उपयोग निम्नलिखित है, कौन कौन से? तो पहला नोट कीजिए कि यह बिजली के तार बनाने में उपयोग किया जाता है, एवं दूसरा लिखिए यह इलेक्ट्रॉनिक्स एवं रसायन उद्योग में प्रयोग किया जाता है। ठीक है स्टूडेंट, बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यह क्वेश्चन नंबर छठवां, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इस चैप्टर के। तो ठीक है, इस चैप्टर को एकदम आपको एकदम गहन अध्ययन कर लेना है। ठीक है, जितना क्वेश्चन बताऊंगा सभी को तैयार कर लेना है स्टूडेंट। चलिए क्वेश्चन नंबर छठवां क्लियर हो गया, क्वेश्चन नंबर सातवें की ओर बढ़ चलते हैं। चलिए स्टूडेंट देखिए क्वेश्चन नंबर सातवां आपकी स्क्रीन पे आ गया है और क्वेश्चन नंबर सातवां ये कह रहा है आपसे कि ऊर्जा के पारंपरिक संसाधन क्या है, ऊर्जा के पारंपरिक संसाधन क्या है। तो देखिए स्टूडेंट उत्तर लिखेंगे आप कि ऊर्जा के पारंपरिक संसाधन वे हैं जो समाप्त हो जाते हैं, जो क्या होते हैं, समाप्त हो जाते हैं। यदि एक बार यह प्रयोग कर लिया जाए तो इनका दोबारा उपयोग नहीं हो सकता। सच बात है, अगर कोयला का हम उपयोग कर लें तो क्या फिर वापस कोयला वो बन जाएगा। पेट्रोलियम का अगर यूज़ कर लें तो वो वापस आ जाएगा, पेट्रोलियम नहीं। तो ऊर्जा के पारंपरिक संसाधन क्या है? तो वह संसाधन कि जो कि एक बार यूज़ कर लिया जाए तो दोबारा उपयोग में ना आए, ठीक है। बहुत ही सिंपल शब्दों में आप याद कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है स्टूडेंट। आप जाके प्रीवियस ईयर पेपर उठा के देखिए कि इस चैप्टर से कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं, ठीक है। चलिए, तो इसलिए मैं कह रहा हूँ कि इस चैप्टर को एकदम ज़बरदस्त से आप पढ़िए, ठीक है, अच्छे ढंग से। चलिए क्वेश्चन नंबर आठवां देखिए, गैर परंपरागत ऊर्जा के दो स्रोत बताइए। कह रहा है कि गैर, बहुत जाके प्रीवियस ईयर चेक कीजिए कि गैर परंपरागत ऊर्जा के दो स्रोत बताइए, बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो आप उत्तर लिखेंगे गैर परंपरागत ऊर्जा के दो स्रोत निम्न कौन कौन, तो एक पहला लिख लेंगे सौर ऊर्जा, दूसरा लिख लेंगे पवन ऊर्जा। वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था क्वेश्चन नंबर एट। अब क्वेश्चन नंबर नाइन्थ बढ़ चलते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ क्या कह रहा है कि शक्ति के दो संसाधनों के नामों का उल्लेख कीजिए। शक्ति के दो संसाधनों के नामों का उल्लेख कीजिए। या तो इसी क्वेश्चन को इस प्रकार भी पूछता है कि ऊर्जा के किन्हीं दो संसाधनों पर प्रकाश डालिए। तो आप उत्तर लिखेंगे स्टूडेंट कि कोयला और पेट्रोलियम ऊर्जा उत्पादित करने वाला संसाधन है। क्या? कोयला और पेट्रोलियम जो है ऊर्जा उत्पादित करने वाला संसाधन है स्टूडेंट, ठीक है। देखिए क्वेश्चन नंबर नाइन्थ बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपने नोट कर लिया होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर टेन की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर टेन देखिए कह रहा है कि सौर ऊर्जा के दो महत्व बताइए। सौर ऊर्जा के दो महत्व तो आप उत्तर लिखेंगे सौर ऊर्जा के दो महत्व निम्नलिखित है, कौन कौन? तो पहला लिखेंगे कि सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा या तापीय ऊर्जा में परिवर्तित किया जाता है, परिवर्तित किया जा सकता है, ठीक है। और दूसरा क्या है कि सौर ऊर्जा से प्रदूषण उत्पन्न नहीं होता है, रियल बात है। सौर ऊर्जा से कहाँ प्रदूषण उत्पन्न होता है, नहीं होता है। और कह रहा है कि सौर ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा या तापीय ऊर्जा में परिवर्तित किया जा सकता है स्टूडेंट, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर दसवां वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अब हम बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर, अगर आपने यह नोट कर लिया होगा ईमानदारी से तो, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर देखिए स्टूडेंट, क्वेश्चन नंबर ग्यारह आपकी स्क्रीन पे जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। कह रहा है कि भारत के दो परमाणु ऊर्जा केंद्रों के नाम लिखिए। भारत के दो परमाणु ऊर्जा केंद्रों के नाम लिखने के लिए बोला है तो स्टूडेंट आप उत्तर देंगे कि भारत के दो परमाणु ऊर्जा केंद्रों के नाम निम्नलिखित है, कौन कौन से हैं? तो कलपक्कम और दूसरा नरौरा। बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत के दो परमाणु ऊर्जा केंद्रों के नाम लिखना है तो कलपक्कम और नरौरा, ये जो है भारत के दो परमाणु ऊर्जा केंद्र हैं, ठीक है स्टूडेंट। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपने तैयार कर लिया होगा इसे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर बारह की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर बारह नोट कीजिए कि बायोगैस से आप क्या समझते हैं। बहुत ही मोस्ट आईएमपी क्वेश्चन आ गया आपकी स्क्रीन पे, ठीक है। बायोगैस से आप क्या समझते हैं, तो उत्तर लिखेंगे कि बायोगैस जैविक पदार्थों के अपघटन से प्राप्त ऊर्जा होती है जिसको अल्कोहल और मीथेन ईथन के रूप में भंडारित किया जाता है। देखिए स्टूडेंट बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन को आपको तैयार, देखिए चैप्टर ही पूरा तैयार करके आपको जाना है। देखिए मजा आ जाएगा जब आप एग्जाम में बैठेंगे और इससे क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे, तो ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए क्या बोल रहा है कि ऊर्जा के तीन गैर परंपरागत स्रोतों के नाम लिखिए। ऊर्जा के तीन गैर परंपरागत स्रोतों के नाम लिखने को बोल रहा है, तो बहुत ही सिंपल है। पहला लिख लीजिए पवन ऊर्जा, दूसरा लिख लीजिए सौर ऊर्जा, तीसरा ज्वारीय ऊर्जा लिख लीजिए। यह ऊर्जा की क्या है, तीन गैर परंपरागत स्रोतों के नाम है, ठीक है स्टूडेंट। चलिए क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर बढ़ चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिए स्टूडेंट क्या बोल रहा है कि भारत के किन्हीं दो अभ्रक उत्पादक राज्यों के नाम लिखिए। भारत के किन्हीं दो कौन से अभ्रक उत्पादक राज्यों के नाम लिखना है, तो देखिए उत्तर लिखेंगे कि भारत के दो अभ्रक उत्पादक राज्य निम्नलिखित हैं, कौन कौन से, दूसरा झारखंड लिख लीजिए और पहला झारखंड और दूसरा आंध्र प्रदेश लिख लीजिए, सिंपल सी बात है। देखिए तो यहाँ पे दो आप भारत के अभ्रक उत्पादक राज्यों के नाम अच्छे ढंग से लिख लिया है। तो देखिए चौदह क्वेश्चन मैंने अति लघु उत्तरीय का बात किया जो कि बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। इसी प्रकार इस क्वेश्चन को आपको तैयार कर लेना है स्टूडेंट। अब मैं बात करूंगा क्या लघु उत्तरीय प्रश्नों का, उसको और देखिए लघु उत्तरीय प्रश्न दीर्घ उत्तरीय प्रश्न ये तो बहुत ही महत्वपूर्ण है, इसको तो आपको किसी कीमत पर नोट करके और याद करके जाना है स्टूडेंट, ठीक है। चलिए देखते हैं। देखिए स्टूडेंट ये क्वेश्चन कराने से आपको एक ही गुजारिश, आपसे एक ही रिक्वेस्ट है कि इन क्वेश्चनों का उत्तर आप विद्या क्वेश्चन देखिए दो तीन विद्या क्वेश्चन कीजिए, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से मैं कराता हूँ, दो तीन विद्या क्वेश्चन से मिक्सिंग क्वेश्चन कराता हूँ कि जो एकदम बहुत महत्वपूर्ण है, तो आप दो दो तीन विद्या क्वेश्चन खरीद लीजिए और उसमें सब ही मिल जाएंगे, ठीक है। आप उसका उत्तर लिख लीजिएगा स्टूडेंट, ठीक है। हमें कितना लिख पाऊंगा, बहुत बड़ा बड़ा होता हो जाता है ना, इसलिए मैं बता दे रहा हूँ आप लोगों को लघु उत्तरीय, ठीक है। तो लघु उत्तरीय प्रश्न पहला नोट कीजिए हमारे साथ कि भारत में बॉक्साइट उत्पादन का वर्णन कीजिए। भारत में बॉक्साइट उत्पादन का वर्णन कीजिए, इसकी उपयोगिता पर भी प्रकाश डालिए। देखिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इस क्वेश्चन को तैयार करके जितना बताऊंगा सबको एकदम तैयार करके जाना आपको स्टूडेंट, एक दो बार तो देख ही के जाना आपको। चलिए क्वेश्चन दूसरा नोट कीजिए हमारे साथ कि परमाणु खनिज किसे कहते हैं, कोई चार परमाणु खनिजों के महत्व पर प्रकाश डालिए। बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है स्टूडेंट यह कि परमाणु खनिज किसे कहते हैं, कोई चार परमाणु खनिजों के महत्व बताने के लिए बोला है, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ आपने जो भी मैंने कहा है उसको आप मानते होंगे, जो भी मैं बात कहता हूँ, ठीक है। अगर हमारे भरोसा आपको है तो जो भी एक बार मैं बोल दूँ कि ये क्वेश्चन याद करना तो याद करना ही आपको, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर तीसरा नोट कीजिए हमारे साथ कि ऊर्जा के परंपरागत स्रोत किसे कहते हैं। ऊर्जा के परंपरागत स्रोत किसे कहते हैं। भारत में खनिज तेल के दो स्रोतों के नाम लिखिए, ठीक है, जो कि बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है स्टूडेंट। इन प्रश्नों को आपको तैयार करके ही आपको जाने हैं, ठीक है। चलिए क्वेश्चन फोर्थ नोट कीजिए हमारे साथ कि भारत के तीन एटॉमिक पावर स्टेशनों के नाम लिखिए तथा उनके महत्व पर प्रकाश डालिए। देखिए कितना लाजवाब क्वेश्चन, बहुत ही ज़्यादा आईएमपी प्रश्न है स्टूडेंट, ठीक है, तैयार करके जाना आपको, ठीक है। चलिए स्टूडेंट देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पाँचवा। क्वेश्चन नंबर पाँचवा क्या बोल रहा है कि भारत में सौर ऊर्जा का भविष्य उज्जवल है, क्यों? एनसीईआरटी का क्वेश्चन है कि भारत में सौर ऊर्जा का जो भविष्य है उज्जवल है, क्यों उज्जवल है, ठीक है, कारण आपको बताना, ठीक है। क्वेश्चन नंबर पाँचवा कह रहा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छठवां नोट कीजिए कि भारत में खनिज तेल के वितरण एवं उपयोग का वर्णन कीजिए। देखिए कितना मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भारत में खनिज तेल के वितरण एवं उपयोग का वर्णन कीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर छठा जो कि वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको तैयार करके जाना आपको।
क्वेश्चन सातवां नोट कीजिए, हमें खनिजों के संरक्षण की आवश्यकता क्यों है? हमें खनिजों के संरक्षण की आवश्यकता क्यों है? देखिए वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर सातवां। चलिए क्वेश्चन नंबर सातवां आपने नोट कर लिया है, इस स्लिप में आप बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर आठवां को लेकर। क्वेश्चन नंबर आठवां ये कह रहा है कि ऊर्जा संसाधन से क्या तात्पर्य है? ऊर्जा संसाधन से क्या तात्पर्य है? भारत में किन्हीं दो ऊर्जा क्षेत्रों का उल्लेख कीजिए। देखिए बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है स्टूडेंट, इसको तैयार करके जाना, बहुत very very I M P question है, ठीक है। चलिए स्टूडेंट नंबर चलते हैं question number ninth. Question number ninth कह रहा है कि भारत में कोयले का वितरण का वर्णन कीजिए। कि भारत में कोयले के वितरण का क्या करना है, आपको वर्णन करना है स्टूडेंट, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न question number ninth. Question number ten note कीजिए हमारे साथ। देखिए ये देखिए question number ten very most I M P question और question number eleven very most I ये दोनों अभी देखिए, अभी तो नेक्स्ट ईयर 2020 में 2021 दोनों में पूछे गए थे, ठीक है। 2021 में सॉरी पूछा जाएगा और 2020 में ये पूछे गए थे, ठीक है। आप प्रीवियस ईयर पेपर चेक कर सकते हैं अगर मैं झूठ बोल रहा हूँ तो, आप जाके देख लीजिए इस क्वेश्चन को, ठीक है। कि अधात्विक खनिज किसे कहते हैं, ऐसे दो खनिजों के नाम लिखिए। और देखिए क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि धात्विक खनिज किसे कहते हैं, ऐसे दो खनिजों के नाम लिखिए। तो कह रहा है कि देखिए धात्विक खनिज किसे कहते हैं और इसमें बोला है कि अधात्विक खनिज किसे कहते हैं। ये दोनों प्रश्नों को भाई आपको तैयार कर लेना है आपको, ठीक है स्टूडेंट, दोनों प्रश्नों को आपको तैयार करके ही जाना है, ठीक है। चलिए दोनों आपने नोट भी कर लिया होगा। तो क्वेश्चन नंबर बारह और लास्ट क्वेश्चन है आपका, ठीक है, लघु उत्तरीय का, कि कोयले का संरक्षण क्यों आवश्यक है, तीन कारण बताइए। कोयले का संरक्षण क्यों आवश्यक है, तीन कारण बताए, बताने के लिए बोला था। देखिए टोटल इसे नोट कर लिया आप लोग, टोटल मैंने बारह क्वेश्चन आपसे डिस्कस कर दिया ना, टोटल बारह क्वेश्चन किसका, लघु उत्तरीय प्रश्न का, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं, बहुत ही लाजवाब क्वेश्चन हर साल पूछे जाते हैं, ठीक है। इसको तैयार करके जाना है स्टूडेंट आपको, ठीक है। चलिए अगर आपने लघु उत्तरीय प्रश्नों को नोट कर लिया होगा ईमानदारी से, तो हम बढ़ेंगे इस चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट दीर्घ उत्तरीय प्रश्न की ओर, जैसा कि स्क्रीन पे आपके आ गया है, ठीक है। मोस्ट दीर्घ उत्तरीय प्रश्न, उसी प्रकार इसको भी आपको तैयार करके जाना है। पहला नोट कीजिए हमारे साथ, भारत में लौह अयस्क के वितरण का उल्लेख कीजिए। कह रहा है कि भारत में किसका, लौह अयस्क के वितरण का उल्लेख कीजिए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर दूसरा नोट कीजिए स्टूडेंट कि भारत में गैर परंपरागत ऊर्जा के संसाधनों का वर्णन कीजिए। भारत में किसका, गैर परंपरागत ऊर्जा के संसाधनों का वर्णन करने के लिए बोला स्टूडेंट, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है भैया, सात नंबर के प्रश्न आते हैं। क्वेश्चन नंबर तीसरा नोट कीजिए, भारत के खनिज तेल उत्पादक क्षेत्रों एवं किन्हीं तीन तेल शोधक केंद्रों का वर्णन कीजिए। करा कि भारत के किसका, खनिज तेल उत्पादक क्षेत्रों एवं किन्हीं तीन तेल शोधक केंद्रों का वर्णन करने के लिए बोल रहा है, ठीक है। Very most important question. Question number चौथा नोट कीजिए कि भारत के कोयले के क्षेत्र उत्पादन तथा उपयोगिता का वर्णन कीजिए। देखिए देख रहे हैं कितना मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है। कह रहा है कि भारत के कोयले के क्षेत्र उत्पादन तथा उपयोगिता का भी वर्णन करना है, ठीक है।
चलिए क्वेश्चन नंबर पांचवा नोट कीजिए, लास्ट क्वेश्चन है दीर्घोत्तरीय का कि परमाणु ऊर्जा से क्या समझते हैं, परमाणु ऊर्जा से क्या समझते हैं, इसकी किन्हीं पांच विशेषताओं का विवेचना करना है, ठीक है। तो देखिए टोटल मैंने दीर्घोत्तरीय कितना मोस्ट फाइव दीर्घोत्तरीय, बस पांच आपको याद करना है, ठीक है। देखिए यह चैप्टर स्टूडेंट बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट था, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट, इसको आपको तैयार कर ही लेना है किसी कीमत पे स्टूडेंट। सबसे ज़्यादा क्वेश्चन इसी चैप्टर से पूछे जाते हैं Geography के, ठीक है। चलिए उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको बहुत ही अच्छी लगी होगी। अगर स्टूडेंट वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, ठीक है, हेल्पफुल लगी होगी, ठीक है, तो इस वीडियो को आप लाइक करिएगा और क्या हाँ अपने फ्रेंड की यहाँ पे भी शेयर कीजिए कि लो भाई तुम भी पढ़ लो, अच्छे मार्क्स ला लो, ठीक है। और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा जो घंटा होता है, ठीक है। तो स्टूडेंट मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। लगातार कंटिन्यू तैयारी कराई जा रही है Samrat Academy पे, भाई निरंतर लगे रहिए और अच्छे ढंग से पढ़िए और अच्छे मार्क्स लाइए, ठीक है। तब तक के लिए धन्यवाद, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में।